Hello everyone, this is Dr. K.S.Chougule and uh, I welcome all of you to our channel Doctor Consult. In today's video we are going to discuss about the chemotherapy and the drugs used for the chemotherapy. इसके बाद आने वाले कुछ वीडियोज़ में हम अलग अलग प्रकार के cancer के बारे में बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि केमोथेरपी क्या होती है, वो किस लिए इस्तेमाल की जाती है, इसके लिए कौन कौन से ड्रग इस्तेमाल किए जाते हैं और कौन से ड्रग किस प्रकार के cancer में इस्तेमाल किए जाते हैं। तो केमोथेरेपी के अंदर उस पेशेंट को कुछ पावरफुल केमिकल्स होते हैं, जो केमिकल्स उस पेशेंट के बॉडी में जो फास्ट ग्रोइंग सेल्स होते हैं, जो अनकंट्रोल्ड और एबनॉर्मल फास्ट ग्रोइंग सेल्स होते हैं, उन फास्ट ग्रोइंग सेल्स को किल करने का काम करते हैं। जैसे कि हम सभी को पता है कि cancer के अंदर उस पेशेंट में एबनॉर्मल malignant सेल्स होते हैं जो कि बिना किसी कंट्रोल के ग्रो हो जाते हैं, जो कि आगे जाकर के tumor फॉर्म करते हैं। तो इस तरह के एबनॉर्मल और फास्ट ग्रोइंग बॉडी के अंदर जो सेल्स हैं, इन सेल्स को किल करने का काम एक कुछ पावरफुल केमिकल्स करते हैं। तो इन केमिकल्स को सही तरीके से और सही प्रॉपर डोज में उस पेशेंट को देना, इस चीज़ को केमोथेरेपी से कहते हैं। तो केमोथेरेपी cancer के पेशेंट को TREAT करने के लिए दी जाती है। cancer के पेशेंट के ट्रीटमेंट में केमोथेरेपी बाकी जो ट्रीटमेंट ऑप्शंस होते हैं उन ट्रीटमेंट ऑप्शंस के साथ साथ भी दी जाती है। cancer के पेशेंट में हम देखते हैं कि उस पेशेंट की Surgery की जाती है, Surgery के साथ साथ उस पेशेंट को पेशेंट को radiation थेरेपी दी जाती है। radiation के साथ साथ उस पेशेंट में हार्मोनल थेरेपी भी दी जा सकती है। तो इन सब ट्रीटमेंट ऑप्शन के साथ साथ उस cancer के पेशेंट को TREAT करने के लिए केमोथेरेपी भी इस्तेमाल की जाती है। सबसे पहले बात करते हैं कि केमोथेरेपी के फ़ायदे क्या क्या होते हैं इसके बारे में। तो केमोथेरेपी जो है, केमोथेरेपी का सबसे पहला जो फ़ायदा होता है कि केमोथेरेपी की वजह से उस पेशेंट के बॉडी में जो नंबर ऑफ cancer cells है, जो नंबर ऑफ malignant सेल्स है, उनको कम करने में मदद मिलती है। केमोथेरेपी की वजह से बॉडी के एक पार्ट में बना हुआ cancer बॉडी के दूसरे पार्ट में नहीं स्प्रेड हो पाता, तो cancer के स्प्रेड को रोकने का काम भी केमोथेरेपी करती है। इसके साथ साथ केमोथेरेपी की वजह से उस पेशेंट में जो cancer का tumor बना हुआ होता है, उस tumor का साइज़ कम होने में भी मदद मिलती है। इसके बाद वो उस cancer के पेशेंट में जो साइंस और सिम्टम्स आ रहे हैं, उस पेशेंट को जो तकलीफ़ हो रही है, उस तकलीफ़ को भी कम करने में केमोथेरेपी की वजह से मदद मिलती है। ये तो हो गए केमोथेरेपी के फ़ायदे। अब हम बात करेंगे कि केमोथेरेपी की वजह से नुकसान क्या होता है या फिर जो केमोथेरेपी के साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं उनके बारे में अब हम जानेंगे। अगर हम वैसे बात करें तो केमोथेरेपी के बहुत सारे साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं, लेकिन उसमें से कुछ साइड इफ़ेक्ट जो कि हो सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि हर पेशेंट में हो, लेकिन जो कुछ साइड इफ़ेक्ट्स देखे जाते हैं आमतौर पर उस पेशेंट में केमोथेरेपी देने के बाद, उन साइड इफ़ेक्ट्स को अगर हम समराइज़ करें तो इसके अंदर उस पेशेंट को वेट लॉस हो सकता है, इसके बाद भूख न लगना, बाल गिर जाना, पेशेंट को बहुत ज़्यादा थकावट महसूस होना, पेशेंट को डायरिया होना, पेशेंट का मुंह सूख जाना, इसके बाद पेशेंट को बुखार आना, उसके मुंह के अंदर छाले बन जाना, पेशेंट को उल्टी होना, उल्टी जैसा सेंसेशन होना, इसके बाद उस पेशेंट में न्यूरोपैथिक पेन्स भी हो सकते हैं। केमोथेरेपी की वजह से जो न्यूरॉन्स है वो भी अफेक्ट होते हैं, इसकी वजह से उस पेशेंट में न्यूरोपैथिक पेन्स भी हो सकते हैं। इसके बाद उस पेशेंट को नींद ना आना या फिर चक्कर आना, ये कुछ लक्षण हैं जो कि केमोथेरेपी की वजह से किसी किसी पेशेंट में हो सकते हैं। केमोथेरेपी की वजह से होने वाले सभी लक्षण सभी पेशेंट्स में दिखाई नहीं देते।
किसी पेशेंट में कुछ लक्षण दिखाई देते हैं तो किसी पेशेंट में कुछ अलग से लक्षण दिखाई दे सकते हैं। केमोथेरेपी की वजह से जो लक्षण दिखाई देते हैं उनकी सीवियरिटी भी अलग-अलग पेशेंट में अलग-अलग हो सकती है। इसके बाद बात करते हैं कि केमोथेरेपी किस तरह दी जाती है इसके बारे में। तो केमोथेरेपी अलग-अलग तरह से दी जा सकती है। केमोथेरेपी ओरली दिए जाने वाले पिल्स के फॉर्म में भी दी जा सकती है। इसके बाद लोकली जहाँ पर tumor है वहाँ पर भी लोकली भी केमोथेरेपी दी जा सकती है। इसके बाद कुछ क्रीम्स होते हैं, उन क्रीम्स के थ्रू क्रीम के फॉर्म में भी हम उस पेशेंट को केमोथेरेपी दे सकते हैं। इसके साथ साथ कुछ लिक्विड इंजेक्शन्स होते हैं तो लिक्विड इंजेक्शन के फॉर्म में भी हम उस पेशेंट को केमोथेरेपी दे सकते हैं। केमोथेरेपी के कुछ साइकिल्स होते हैं जो केमोथेरेपी के साइकिल्स उस पेशेंट को पर्टिकुलर ड्यूरेशन पर आकर के पूरे करने होते हैं। केमोथेरेपी किसी किसी पेशेंट में सर्जरी के पहले भी दी जा सकती है तो किसी किसी पेशेंट में सर्जरी के बाद भी देने पर देनी पड़ती है। तो केमोथेरेपी कब देनी है कौन से पेशेंट को, ये चीज़ पेशेंट टू पेशेंट वेरी करती है। हर एक पेशेंट के कंडीशन के अनुसार इस चीज़ को तय किया जाता है। तो अभी हमने बात की कि केमोथेरेपी क्या होती है, उसको कहाँ पर इस्तेमाल किया जाता है, किस तरह से इस्तेमाल किया जाता है, केमोथेरेपी के क्या फ़ायदे होते हैं, केमोथेरेपी के क्या नुकसान होते हैं, इन सब बातों के बारे में केमोथेरेपी की जो बेसिक जानकारी है इसके बारे में आज हमने इस वीडियो में बात की। अगर आपके इसके विषय में कुछ डाउट्स है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ सकते हो। अगर आपको इस वीडियो से कुछ नॉलेज मिले तो इस वीडियो को एक लाइक करें और अगर चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाते जाते सब्सक्राइब भी करें। And thanks for watching this video till the end. Thank you very much.